Hello students of sixth standard, चलिए आज हम 1.3 English Balbharti का जो लेसन है Autobiography of Great Indian Bustard वो देख रहे हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसे स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि यदि अभी तक आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जिन्हें आप शेयर कर रहे हैं उन्हें भी कहिए कि प्लीज़ वो भी उसे सब्सक्राइब करें, जिससे बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो सके। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। Autobiography of a Great Indian Bustard. तो ऑटोबायोग्राफी का मतलब क्या होता है? आत्मकथा। तो यहाँ पे जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है वो अपनी आत्मकथा हमें बता रहा है। Which is the heaviest flying bird in India? Well friends, it's me, the Great Indian Bustard. तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अपनी ऑटोबायोग्राफी में सबसे पहले हमसे कह रहा है कि क्या आपको पता है कि सबसे हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड इंडिया में कौन सी है? तो वह मैं हूँ, जिसका नाम है the Great Indian Bustard. I feel proud to be known as the Great Indian Bustard. अब ये हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड क्यों है? क्योंकि इसका वेट इतना होने के बाद भी ये आसानी से उड़ता है, ठीक है ना। तो यह बोलता है कि I feel proud to be known as Great Indian Bustard. मुझे बहुत प्राउड फील होता है कि मुझे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहा जाता है। I have more than thirty different names in various Indian languages. और बहुत सारे इंडियन लैंग्वेजेस के अनुसार मेरे थर्टी अलग अलग नेम्स हैं। In Marathi I am known as Maldhok और होम, और मराठी में मुझे मालढोक या फिर होम पक्षी कहा जाता है। I can weigh up to eighteen kilos and can stand up to four feet in height. देखिए मेरा वजन कितना है, एटीन किलो है और फोर फीट तक मेरी हाइट है। Reaching up to your shoulders और इवन हायर, मैं तुम्हारे कंधे तक खड़ा हो सकता हूँ या उससे भी ऊपर तक मेरी हाइट जाएगी। I have got a long white neck. मेरे जो नेक है वो वाइट कलर की है, लंबी है। ब्राउन विंग्स है, मेरे पंख ब्राउन कलर के हैं। टॉल येलो लेग्स, मेरे जो लेग्स हैं वो टॉल है, येलो हैं। And black cap on my head, और इसी तरह से एक ब्लैक कलर की कैप मेरे सर पर है। देखिए यहाँ पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है ना Indian Great Indian Bustard, black black ऊपर उसके आ, माथे पर, वो हेड पर हमें दिखाई दे रहा है, सिर पर। My wife Mrs Bustard is smaller and slimmer. वो कहता है कि मेरी जो वाइफ है ना मिसेस बस्टर्ड, वो छोटी है और स्लिम है। स्मॉलर मतलब हाइट में छोटी होगी उससे, है ना, and slimmer than I am and her neck is not white. लेकिन वो मेरे से स्मॉलर और स्लिमर है, लेकिन उसकी जो नेक है ना वो वाइट नहीं है। But I have heard human say that we both look impressive. लेकिन मैंने सुना है कि इंसान कहते हैं कि हम बहुत इम्प्रेसिव दिखते हैं। I live on, live on grasslands and deserts along with my other friends, including Chinkara, Blackbuck and larks. तो मैं ग्रासलैंड में और डेजर्ट में भी रहता हूँ, मतलब रेत वाले भागों में भी रहता हूँ और घास वाले भागों में भी रहता हूँ और मेरे फ्रेंड्स के साथ रहता हूँ। जैसे अगर ये राजस्थान में है तो वहाँ चिंकारा है और ब्लैक बक है, लार्क्स है, ऐसे कुछ समूह रहते हैं पशु पक्षियों के जिनके साथ में यह रहते हैं। I eat everything including snakes, lizard, small fruits and berries and all sorts of insects. और मैं क्या क्या खाता हूँ कि मैं स्नैक खाता हूँ, लिजार्ड्स खाता हूँ, स्मॉल फ्रूट हैं, बेरीज है और इवन इंसेक्ट्स यानी कीड़े भी खाता हूँ। ऐसा कौन बता रहा है ये हमें? Great Indian Bustard बता रहा है। That is a very healthy habit और ये उसकी हेल्दी हैबिट है। But grasshoppers and beetles are my favourite food item. लेकिन ग्रास होपर और बीटल्स जो है ना वो मेरे बहुत बहुत फेवरेट हैं। अब ग्रास होपर भी हमें पता है ना, टिड्डा बोलते हैं, जैसे ग्रीन ग्रीन दिख रहा है देखो यहाँ पे पिक्चर में भी। और बीटल्स जो होते हैं ब्लैक कलर के कीड़े होते हैं जिनका जो ऊपर का कवरिंग रहता है वो बहुत कड़क होता है लेकिन वो ब्लैक होते हैं। So when it starts raining, we all gather at our favorite grasslands. और जैसे ही बारिश शुरू होती है हम सब अपने जो फेवरेट ग्रासलैंड है, जो घास वाली जगह है, वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं। Where there are no people to disturb us, जहाँ पर कोई लोग हमें डिस्टर्ब करने वाले नहीं होते हैं। I perform a wonderful dance by gulping air in the special feathery pouch attached below my neck. मेरे नेक के नीचे एक पाउच थैले जैसे एक भाग रहता है, फेदरी भाग है वो भी, वो पंखों से ढका हुआ है। उसमें मैं क्या करता हूँ कि मैं बहुत हम एकदम सुंदर डांस करते हैं और मेरे उस पाउच जैसे भाग में मैं हवा एकदम सोलो करता हूँ। गल्प करना यानी सोलो करना, गल्प करता हूँ फिर ज़ोर से आवाज़ करता हूँ। कैसे देखिए यहाँ आगे बताया गया है। This pouch helps me to produce a resonating sound similar to the one produced by the cow. हम्म, देखिए इतना सुंदर सा एक जैसे काऊ करती है ना हम्म करके आवाज़, वैसा ही मैं आवाज़ करता हूँ और ये पाउच मुझे हेल्प करता है इस तरह का साउंड प्रोड्यूस करने में। I dance in joy with puffed out feathers, और मैं अपने पंखों को फैला के बहुत अच्छा डांस करता हूँ। पफ आउट करना मतलब निकाल कर फैला कर। एंड कॉक्ड अप टेल, और इस तरह मैं अपनी एक कॉक्ड अप जो टेल मतलब कॉक की तरह उस टेल को भी हिलाता हूँ और एंड ड्रॉप डाउन विंग्स, और पंखों को भी हिलाते हुए मैं डांस करता हूँ। It helps me to impress my soulmate, और ये मुझे मेरी सोलमेट को इम्प्रेस करने में हेल्प करते हैं, ये पंख और ये feathers. You know that we birds lay eggs and our young ones hatch out of eggs. और आपको ये पता होना चाहिए कि हम जो हैं पक्षी हैं तो हम क्या करते हैं, एग देते हैं और इन एग में से ही हमारे यंग वंस निकलते हैं। मदर जी आई बी मतलब great mother great Indian bustard है, वो ले करती है just one egg directly on the ground. Ground पर ही जो एग होता है उसको ले करती है। ले करना मतलब पता है हमें <clears throat> उस पर बैठती है, उसे ऊब देती है, मतलब गरमाई देती है, जिससे we don't believe in building nest, ये लोग नेस्ट नहीं बनाते हैं। But we have a special trick to protect our eggs from the predators. लेकिन हमारे पास ये ऐसा बता रहा है ये पक्षी कि हमारे पास एक ट्रिक है जिससे हम अपने अंडों को शिकारियों से, प्रीडेटर्स से प्रोटेक्ट करते हैं। The egg looks like a stone. Egg जो है वो स्टोन की तरह दिखते हैं। Monitor lizards, foxes, dogs, pigs, snakes and eagles are enemies of my egg and chick. और मेरे अंडों के और मेरे बच्चों के कौन, कौन जो एनिमीज़ है, कौन शत्रु हैं? मॉनिटर लिजार्ड, मतलब बड़ी सी जो जंगलों की लिजार्ड्स होती हैं वो हैं, फॉक्सेस है, डॉग है, पिग है, स्नेक्स है, ईगल्स हैं, ठीक है। तो यह दुश्मन है इसके अंडे के और बच्चों के। But my wife protects the egg from all of them. लेकिन जो मेरी वाइफ है इस एग को इन सबसे बचाती है। By the time our young one hatches out of the egg, और जैसे ही टाइम होता है वैसे ही मेरे यंग वन जो हैं, मेरे जो बच्चे हैं, इस एग में से बाहर आते हैं। रेन्स अराइव, और फिर बारिश भी आती है, बारिश का समय रहता है। There is plenty of grass swarming with insects, और बहुत सारी घास पूरी इंसेक्ट से भरी हुई रहती है। Fresh food for my family, और यह फ्रेश फूड हमें और हमारी फैमिली को मिलता है, ऐसा ये पक्षी हमें बता रहा है। Young ones of other birds soon fly away from the nest. Young ones जो अदर बर्ड्स के रहते हैं ना, जो छोटे पिल्लू, वो बहुत जल्दी उड़ जाते हैं। But a great Indian bustard mother and chick stay together for nearly one year. लेकिन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की मदर, जो ब-, जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मदर होती है वो और उसका जो बच्चा है वह एक साल तक एक साथ रहते हैं। The chick learns many good habits from mother, और इस दौरान ये चिक जो है अपनी मदर से गुड हैबिट्स सीखता है। You may have heard about a great human friend of ours, doctor Salim Ali. आपको पता होना चाहिए कि हमारे एक बहुत, अ, अच्छे और बोले जाए तो महान जो है ह्यूमन फ्रेंड है जिनका नाम है doctor Salim Ali. He had even suggested that we should be given the status of the national bird of our country, but the honor went to our beautiful relative, the peacock. और उन्होंने यह सजेस्ट किया था, यह सलाह दी थी कि हमें नेशनल बर्ड बनाया जाए इस कंट्री का, अपने इस इंडियन कंट्री का। लेकिन ये ऑनर एक ब्यूटीफुल हमारे ही रिलेटिव को मिला है, हमारे ही रिश्तेदार को मिला है, जिसका नाम है peacock. I am happy to tell you that I am the state bird of Rajasthan. अब पीकॉक तो नेशनल बर्ड बन गया है और मैं भी राजस्थान का स्टेट बर्ड कहलाता हूँ। We have got 10 sanctuaries for our protection, but sadly our number still going down. हमारे लिए 10 ऐसे अभयारण्य, ऐसे सेंचुरीज हैं जो हमें प्रोटेक्ट कर रही हैं, लेकिन यह अभी भी दुख की बात है कि हमारा नंबर जो है, हमारे नंबर घटते जा रहे हैं। We use to live on all parts of India. हम मोस्टली तो इंडिया के सभी पार्ट में रहते हैं। But slowly the growing population of man pushed us away from more than ninety percent of our home regions. लेकिन जैसे ही ये इंडिया, ये मैन की पॉपुलेशन बढ़ रही है ना, इंसानों की जो पॉपुलेशन बढ़ रही है वो हमें ढकेलते जा रही है हमारे अपने ही घरों से, अपने ही रीजन्स से। तो 90 percent of our home regions जो हैं वहाँ से हमें ढकेल दिया गया है। किसके द्वारा? इंसानों के द्वारा। We are afraid of hunters that kills us for fun. और हम उन शिकारियों से डरते हैं जो सिर्फ मज़ा करने के लिए हमें मार मार देते हैं। We also die due to electric power lines that we can not see while flying. और इसी तरह हम तो कुछ इस तरह भी मर जाते हैं कि हमें पता ही नहीं रहता है, हम उड़ते रहते हैं और इलेक्ट्रिक पावर लाइन्स से हम टकरा जाते हैं, जिसकी वजह से हम डाई हो जाते हैं। क्योंकि इलेक्ट्रिक पावर लाइन्स क्या करती है, शॉक होता है, अगर उससे टच हो जाओ तो हमें शॉक लगता है, तो उसकी वजह से भी यह मर रहे हैं। We also we are losing our homes, और हम अपने घर खो रहे हैं। Today only the last two hundred of us are left in the world. और अब हम सिर्फ 200 की संख्या में ही इस पूरे विश्व में बचे हुए हैं। We need your support and love in order to survive. हमें भी सर्वाइव करना है, इसलिए हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। Can you help us? यह पक्षी हमें पूछ रहा है, क्या आप हमारी मदद करेंगे? You can write letters to your leaders and make an appeal to help us. तो आप अपने नेताओं को अपील कीजिए और पत्र लिखिए हमें बचाने के लिए कि हमारी मदद करें। You can make my drawing and submit it to your teacher. आप ड्राइंग बना के अपने टीचर को सबमिट कर सकते हैं। You can discuss this with your parents. आप मेरे बारे में अपने पेरेंट्स से डिस्कस कर सकते हैं। Come to see us at sanctuary because now you will you will not see us in other places. आइए और हमें सेंचुरीज में देखिए क्योंकि अब हम कहीं और नहीं दिखाई देते हैं। And who knows if humans don't help us none of us will be left on the earth. और अगर यह ह्यूमन, आप लोग अगर हमें हमारी मदद नहीं करेंगे तो हम अब नहीं बच पाएंगे इस अर्थ पर, तो हम नहीं दिख पाएंगे। You will only see us in pictures, और आप हमें सिर्फ पिक्चर्स में ही देख पाओगे। तो कितनी सुंदर अपील की है यह इस पक्षी ने अपने Autobiography से। एक्चुअली इसके बारे में जो भी हमें हेल्प हो सकती है नेचुरली हमें करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत अच्छा एक पक्षी है जो अब एक्सटिंक्ट होने के राह पर है। तो हमें डेफिनेटली जैसे भी हो सके हम एकजुट होकर मदद कर सकते हैं। तो यह था लेसन, इसके क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको देती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।